आखिर क्यों क्यों हम शब्दों का शोषण करते हैं? क्यों मंत्र को मंत्रा कहते हैं? क्यों योग को योगा कहते हैं? और ये शोषण तब शुरू होता है जब अंग्रेज़ी बीच में आ जाती है। हम कर्म को कर्मा कहने लगते हैं, धर्म को धर्मा कहने लगते हैं, और इसी तरह से न जाने कितने शब्दों का लोगों ने शोषण किया है। अगर कोई व्यक्ति हिंदी नहीं बोलता, संस्कृत नहीं बोलता और भारत में पैदा नहीं हुआ है तो समझ में आता है कि वो उन शब्दों का सही से उच्चारण नहीं कर सकता है, इस वजह से वो अपने हिसाब से उच्चारण उसका कर रहा है। लेकिन हम भारतीय आखिर क्यों ऐसा कर रहे हैं? क्यों हम कर्म को कर्मा कह रहे हैं? क्यों हम धर्म को धर्मा कह रहे हैं? क्यों हम योग को योगा कह रहे हैं? अगर आपको कोई ऋषभ की जगह ऋषभा कहे तो क्या वो सही होगा? अगर आपको कोई राहुल की जगह राहुला कहे तो क्या वो सही होगा? और यहाँ पर देखा जाए तो हर शब्द का शोषण नहीं हो रहा है, सिर्फ कुछ ही चुनिंदा शब्दों का शोषण होता है जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण शब्द हैं। मेरा आपसे आज एक निवेदन है कि जिस भाषा के शब्दों का भी आप प्रयोग कर रहे हो, उन शब्दों को पहले समझिए कि वो किस भाषा से आए हैं और फिर उन्हीं मूल भाषा में उनका उच्चारण कीजिए, उनको बोलिए। धर्मा को धर्म कहिए, कर्मा को कर्म कहिए, क्योंकि वो वही है अपनी मूल भाषा में। मिलते हैं कल। नमस्कार।